सलाम दोस्तों मैं हूँ अश्वाव ख्वाजा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल तो कैसे हैं दोस्तों आप उमीदे खेरत से होंगे तो काफी दोस्त मुझे बोल रहे था कि स्कॉललशिब्स के विडियो बना है और श्सटेगी egвет ब się फर्वाले है तो स्कॉललशिब्स के वाले काफी टवी विडियो बनाई हुई ऊनकी प्लेयरिस्ट आपको मेरे साथ में विडियो बनाऊंगा अंशाला तो आज मुझे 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 मेसेज़ रसीव हुए है कि उनके साथ फ्रॉड हो गया काफी एजनल ने उनके साथ फ्रॉड किया पेसे लिए उनकी एडमिशन नहीं हुई तो मेरा यह मकसद विडियो का बनाने का है अगर आप सेल्फ आसल किये बेचर उसकी डिग्रियां पर आसल किये गुलिन युनिवर्सिटी एफ एलेक्ट्रोनिक टेक्नोलोजी जो के गुलिन सिटी गौंशी प्रोंस में जो के चैना के साउथ इस्ट में आता है आप इसका मेब भी देख रहे हो यह बहुत यची उनिवर्स्टी है जब आपको हर साल पे करना है तो इसके लावा डॉमेट्री की जो फी है वो अगर आप फोर्थ बेडिंग में रहते हो चार बंदो वाला जो कमरा है उसमें रहते हो तो उसमें आपको दो हजार पे करने हैं अगर आप त्री बेडिंग में रहते हो तो उसमें आपको तीन हजार 45,000 रुपए होते हैं और अगर आप डॉमेटरी की फी पेकरना चाहो 2-3,000 तो वो मला के कोई 80,000 से 1,000,000 रुपए साल की हो जाती है इस टोट नहीं होता ठीक है इस बात का अपको ख्याल लखना और यहां पर चैनी जो इन आफ सीध सकते हैं आपको चैनी अच्छी और आप आगे पिछे यहां पर ट्रैवलिंग करते यह गूंते हो बार चैनील दोस्ट बनाते हो तो मतब काफी आपकी चैनील उंपरोव जाती टाइम पे जो करन्सी थी वह बहुत ही कम थी कोई जब हम आये थे तो 16-17 रुपे थी और आखर में जाके कोई 22-23 रुपे होई थी तो मैंने कल्कुलेट किया था मेरा जो खर्चा आया था चार साल का डिगरी का वह 20 लाख रुपे आया था इसके लाव अगर आप चैनीज ले लगेगा लेकिन चैनीज आप यहां पे इसी मस्त सीख जाओगे अगर आप रेगुलर क्लासेज लेते हो और अगर आप बायर जाते हो फ्रेंज वगरा बनाते हो उनके साथ कम्यूनिकेट करते हो तो आपकी चैनीज जल्दी सीख सकते हो बरे सीटी में चैनीज बंदा जल् सीख सकते आपको फाइदा था कि आप एक छोटे सीटी में रहे वहां पे आपने चैनीज जल्दी सीख ली यह है युनिवर्स्टी की फीस के अलावा वीजा फीस है मतलब वीजा फीस साल की वीजा एक्स्टेंड होगा आपका उसका 400 यवान है मेडिकल इंशूरंस जो है उ लूँगा ठीक है ना क्योंकि आपकी एंश्टी से थोड़ा दूर हो आपका फोकस खाली स्टेडिस पर होगा लाइबरी यहां पर है आप आओ अपने रूम में स्टेडी करो अपनी यहां पर रूम में कुकिंग होगरा करो बाहर आप जा सकते हो आप डेली जाना चाओ तो आपकी मर्जी है कोई नी रोकेगा काफी सारे लोग यहांसे ग्रेड़्ूट होके चले गएं काफी दुसरे कंडिस में भी गया है काफी चाना की दूसरे यूनिवर्श्टी स्टेडी बरी अच्छी है रेंकिंग काफी इंप्रूव भी है जब हम शुरू में आयते तो उस तो यह है हमारी यूणिवस्टी की आईसो ओफिस यह वह जगह है जहां पर हमारी ग्रेजुशन सेरेमनी की वीडियो देखी होगी तो आपने उस वीडियो में इस बिल्डिंग को देखा होगा तो उस टाइम पर यह बिल्डिंग कुछ भी नहीं थी ठीक है मतलब कि आप ऐसा इस पर सेट चुछ उसकी जो भी इविन्स वगरां हैं उन सारों की यहां पर डिटेल्स वगरा लिखी हुई है यहां मेरी भी दखाता हूं कि मैं यहां पर एक्ट्वीर करता था तो यहां पर आप देख रहे हो नगी होगा है ठीक है और एक दूसरी तस्वीर मेरी लगी भी में और सेकन्ड वह प्लोर भी है लबरदस थे नोगे मीचिंग वगरा बनाये हुए है एक स्ट्टी पल्सका रूम बनाया वह अलग से स्टीचिंग अफिर्स का भी रूम बनाया हुआ है कासी चीले मतलब के बनाई भी मतलब हर चीज को उन्होंने सेपरेट से यह बनाया ह हुआ है यहां पार्क वगरा बनाए हुए इन्होंने ओफिस के अंदरी कुर्सियां टेबिल वगरा भी रखी हुए है कि जो स्टूटन आता है या कोई ठीचर आता है तो फ्री टाइम पर यहां पे बैठ सकता है पहले यहां तो कुछ भी नहीं होता था यह खाली ऐसे ही होता यह स्टूमिंग पूल जो है आप अप्डेट करके नहीं बनाया हुआ है बड़ी अच्छी यूणवर्स्टी यह इक बात है यूणवर्स्टी कि यूणवर्स्टी के शेर से थोड़ी भायर है मतलब कि इसा समझ सकते हो के 8-10 किलो मीटर जो है ना यूणवर्स्टी वो शे है इनोंने यह 2019 के एंड में मतलब के 2020 के स्टार्ट में इसका काम शुरूआ था और यह कोई 2021 के एंड तक मतलब के डेड़ या दो सालों में यह बिल्डिंग इस तरह की बनी है मतलब इसको एक सार हो गया भी बिल्डिंग को इस जगह पे यह बनाई हुई है यह रास्ता यह पूरा नया बनाए यह पर नहीं बंद नहीं होता था हमारी और सामने वहां पर उन प्लाट था कुछ भी नहीं था यहाँ यह केंटीन उपर की तरफ कि यह शोप बलकूल इंटरनेशनल डो हैं बील्डिंग नबर 31 बील्डिंग नबर 32 और बील्डिंग नंबर 33 यह कैंटीन का फ्रेंट यह यहां पर हलाल रिस्टोर्न भी है अब इसका काम चल रहा है यह जट वगरा नहीं होती थी खाली यह गेट लगा होता था यह हमारी होस्तल यूनिवस्टी की तो यहां पर एक अफिक अफरीकन फ्रेंड मिल गया है यहाँ पर पोता था दोजार उनी इसमें यह एवरिटिंग देख रहे हो ठीक है यह इंटरनेशनल डोमेट्री ले और अंदर से इसकी जो एंटरंस उन्होंने बनाई हुई है वह बरी जबरदस बनाई हुई है पहले इस तरह की इंटरंस नहीं होती थी तो यह जो भार जो सारी चीजें बनी हुई है यह अभी बनाई सब्कॉगर के टाइम बनाई हुए है इसका और यह अपे देख रहे हुई है को इस्तुडन्स चाहिव्या आलं नहीं है क्यूल यह थी इसको किशी तैश्वीर दो तसावीर लगी हुई है एक यहां पे आप देख रहे हो कोवट की टीम में मुथे और दूसरी पर यहां पर नीचे में लेट आवाओं यह स्नोकर है लेकिन अभी शायद लरके यहां पर खेलते नहीं है तो उसकी हालत यह हो गई है तो यहां पर आपक़ देख सकते हो लेकिन आज कर सकता है बढ़ाई अच्छा व्यू आता है स केंपस का काफी जो दूसरे यहां पर केंपशे हैं दूसरी उनलस्ती है उनमें इतना अच्छा व्यू पना आता सब लोग यहां पर आते थे हमारी उनिवस्टी में आके तसावीर वगरा खिंचने की तो यह सारी जो बिल्डिंग्स आप देख रहे हो यह सारी नहीं बनी है तो यह बी नहीं सरक है अलांकि यह दो साइड हैं सरक की लेकिन एक साइड पर आना जाना रहता है अगर हम फील्स या मेजर की बात करें तो यहां पर खाली इंजिरिंग मुझूद है जिसकी क्लास सेप्टम पर से स्टार्ट होनी है और बाकी मेजर भी अविलिबल हैं लेकिन वो students की number of enrollment पे depend करता है अगर students की जो तादाद है वो उस number को मेच होती है तो फिर वो major start कर सकते हैं उसमें फिर computer science, mechanical, BBA शामिल है तो वो 25 से 30 student की class होती है जो depend करता है अगर वो students उतने उस time तक हो जाते हैं तो फिर वो major start हो जाता है वरना फिर आपको civil engineering में ही पढ़ना परेग इसके लब अगर हम documents की बात करें तो documents में आपका passport और आपकी degree transcript, police clearance certificate, medical examination और भी जो basic documents है कुछ और admission जो है आपका admission later or JW visa form वो आपको within 2 या 3 weeks के अंदर अंदर आपको मिल जाएगा तो से 3 हफते का time में और मेरी जो service charges होगी उसमें फिर आपको initial मतलब कि आपकी counselling से लेके सामल होगा आपकी admission आपका जो visa का procedure सारा कुछ हो मैं आपको guide करूँगा उसमें और even के यहां तक चायना तक पहुचने तक मैं आपको guidance दूँगा तो मेरी जो charges होगी वो बहुत ही कम है मेरे खाल से काफी लोग या agents काम करते हैं वो उनकी सबकी charges मेरी charges से उपर है आप बले देख लीजिएगा market में charges में आपको personally बता सकता हूं कि कि अगर आप interested है तो आप मुझसे personally राप्ता कर सकते हो मुझे उमीद है कि आपको आज की वीडियो अच्छी लगी होगी और आपने यहां पे study in China के हवाल से चीले समझी होगी तो अगर आप interested है तो आप मुझसे किया लगीएगा अलाहाफस